सो हे स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सभी। स्वागत है आपका एक बार फिर से Educational Vijay यूट्यूब चैनल पर। तो स्टूडेंट्स, अभी हमने पिछले वीडियो में बात किया था कि how to find the surface area if two or more basic solids are added, and right now in this video we are going to find the same thing, but instead of its surface area we will try to calculate the volume of the combination of the solids. लेकिन एक बात याद रखिएगा, अगर आप volume of combination of solids के क्वेश्चंस करने जा रहे हैं तो आपको सारे जो भी शेप्स होते हैं, चाहे वो क्यूब हो, क्यूबॉइड हो, कोन हो, सिलेंडर हो, आपको स्फीयर हो, हेमिस्फीयर हो, आपको इन सारे बेसिक शेप्स के वॉल्यूम के फार्मूले याद होने चाहिए ताकि आप उनका बेहतर यूज कर सको। तो स्टूडेंट, इसके पहले कि हम वीडियो को शुरू करें, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अधिक से अधिक शेयर करें ताकि अधिक से अधिक स्टूडेंट्स इन क्वेश्चंस के बारे में जानकारी पा सकें। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो देखिए, हमारे पास 13.2 एक्सरसाइज का पहला क्वेश्चन है, जहां पे बोला गया है कि a solid is in the shape of a cone standing on a hemisphere with both their radii being equal to 1 centimetre. यानी बात यहाँ पे ये हो रही है कि जो एक सॉलिड हमें यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 1 में दिया गया है, ये सॉलिड एक कोन के शेप में है और ये जो कोन है ये स्टैंड करेगा ऑन अ हेमिस्फेरिकल बेस। तो एक हमने यहाँ पे शेप बनाया हुआ है जिसका बेस हेमिस्फीयर है, ये आप हेमिस्फीयर देख पा रहे होंगे। का जो टॉप है, इसी टॉप पे एक हमें बनाया गया है कोन, और ये कोन सच दैट है कि चाहे वो रेडियस कोन की हो चाहे वो रेडियस हेमिस्फीयर की हो, दोनों की रेडियस आपस में बराबर कर दिया गया है और उसकी वैल्यू 1 बताई गई है। और फिर आगे ये बताया जा रहा है कि जो हाइट है कोन की वो भी रेडियस के बराबर है, यानी कि हाइट की वैल्यू भी आपकी 1 हो जाएगी। और फिर यहाँ हमें बताना है कि व्हाट इज वॉल्यूम पाई के टर्म्स में आपको वॉल्यूम पता करना। पूरे सॉलिड का जो वॉल्यूम होगा वो एक्चुअली हेमिस्फीयर के वॉल्यूम और कोन के वॉल्यूम के सम के बराबर होगा। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के पहले हमें इन दोनों के फार्मूले याद होने चाहिए। तो एक्चुअली यहाँ पे जो वॉल्यूम आने वाला है वो वॉल्यूम हो जाएगा कि जो रिक्वायर्ड वॉल्यूम है या फिर जो रिक्वायर्ड फार्मूला यहाँ पे लगेगा वो होगा volume of the base which is in the shape of hemisphere. तो वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फीयर प्लस ये इसका टॉप जो कि कोन के शेप में है, यानी कि वॉल्यूम ऑफ कोन। और अगर यहाँ पे हम दोनों के फार्मूले के बारे में बात करें तो वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फीयर का फार्मूला होता है two by three pi r cube और वॉल्यूम ऑफ कोन का फार्मूला होता है one upon three pi r square h. और जैसा उसने बोला है कि we have to find here volume in the terms of pi, तो हमें पाई की वैल्यू को बिल्कुल भी सब्स्टिट्यूट नहीं करना है। उसके पहले एक काम करते हैं, देखिए वन अपान थ्री पाई और वन अपान थ्री पाई दोनों से हम कॉमन कर लेते हैं। अगर आपने वन अपान थ्री पाई यहाँ से कॉमन कर लिया तो आपके पास बच गया टू आर क्यूब, और आर की वैल्यू वन यहाँ पे दे दिया है तो हम यहाँ पे आर की वैल्यू को वन पुट कर लेते हैं। जब यहाँ से वन अपान थ्री पाई हमने कॉमन कर लिया तो आपके पास बचा R square into H, R का स्क्वायर यानी वन का स्क्वायर, एच की वैल्यू जो कि हमें वन यहाँ पे दे रखी है। सारी बात यहाँ हमें गिवन है। और हम थोड़े से कर लेंगे कैलकुलेशन, और कैलकुलेशन कर लेने के बाद हमारे पास जो वैल्यू आएगी वो हो जाएगी वन अपान थ्री पाई। अगर हम थोड़ा ब्रैकेट पे नज़र डालें तो वन का क्यूब वन होगा, वन मल्टीप्लाई टू से करेगा तो आपको यहाँ पे टू ही मिलने वाला है। वन का स्क्वायर वन, वन को मल्टीप्लाई वन करेगा तो फिर से वन मिलेगा। यानी कि कहने का मतलब यहाँ पे ये है स्टूडेंट्स कि जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो आपको बाहर थ्री मिलेगा, थ्री भी आपका हो जाएगा कैंसिल। यानी कि जो वॉल्यूम होगा इस पूरे शेप का which is combination of hemisphere and cone, उसका जो हमारा आंसर आएगा वो आएगा पाई सेंटीमीटर क्यूब। क्योंकि आपको याद रखना पड़ेगा कि जो वॉल्यूम होता है वो हमेशा क्यूबिक। नंबर टू कह रहा है कि Raquel and engineer student was asked to make a model shaped like a cylinder with the two cones attached it at two ends. यानी एक्चुअली बात यहाँ पे ये हो रही है कि एक स्टूडेंट से हमें बोला गया था कि वो एक ऐसा मॉडल बनाए जिसमें एक सिलेंडर शामिल हो, यानी कि इसकी बात हो रही है, और इसके जो दोनों एंड है यानी कि टॉप और बॉटम की बात हो रही है, इसके दोनों एंड पे दो कोन अटैच कर दिए जाए। यानी ये देखिए आपका पहला कोन है यहाँ पे और इसके बॉटम पे दूसरा कोन है, अटैच कर दिया जाए। अगर हम कुछ मेजरमेंट्स के बारे में बात करें कि diameter of the model is three centimetre, तो यहाँ पे कोन का और सिलेंडर का इन दोनों के ही डायमीटर आपके थ्री हो जाएँगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम इस बात को नोट कर लेते हैं कि जो डायमीटर है वो हमें दे दिया गया है थ्री सेंटीमीटर, यानी कि जो रेडियस होगा ये हो जाएगा आपका थ्री बाई टू सेंटीमीटर। हम इस बात को यहाँ पे नोट कर लेते हैं। और फिर आगे बोला गया है कि द लेंथ इज ट्वेल्व सेंटीमीटर, यानी कि जो पूरा हमारा मॉडल है इस पूरे मॉडल की लेंथ यहाँ देखिए ट्वेल्व सेंटीमीटर है। फिर आगे बोला गया है if each cone has a height of two centimetre, तो ध्यान दीजिएगा ये आपका कोन है, तो देखिए कोन की जो परपेंडिकुलर हाइट होती है वो यहाँ पे टू दिया हुआ है, तो इस कोन की भी हाइट यहाँ पे टू हो जाएगी। अब समझते हैं, देखिए अगर ये पूरा मॉडल मिला करके ट्वेल्व सेंटीमीटर का है और टू सेंटीमीटर हमने ऊपर से और टू सेंटीमीटर हमने नीचे से, दोनों ही एंड से अगर हमने टू टू सेंटीमीटर निकाल दिया तो एक्चुअली हमने ट्वेल्व में से फोर सेंटीमीटर निकाल दिया और आपके पास बचा सब मिला के एट सेंटीमीटर। यानी कि यहाँ पे बीच में जो हमारा शेप है सिलेंडर, उस सिलेंडर की जो हाइट है वो आपकी हो जानी है एट सेंटीमीटर। तो इन दोनों बातों को भी हम नोट कर लेते हैं। जो हाइट है कोन की वो तो हमें टू सेंटीमीटर गिवन था, फिर हमने निकाला हाइट ऑफ सिलेंडर और ये आ चुका है एट सेंटीमीटर। ओके, देखिए मैं कैपिटल एच से कोन की हाइट को रिप्रेजेंट करूंगा और मैं स्मॉल एच से सिलेंडर की हाइट को रिप्रेजेंट करूंगा, ये थोड़ा आपको समझ के चलना है। फिर आगे बोला गया है find the volume of the air content in the model, यानी कि इस मॉडल में कितना एयर आएगा। देखिए देखिए ये मॉडल अगर हमारा हॉलो है यानी खोखला मॉडल है तो इसके अंदर जो एयर कंटेंट होगा वो इसके वॉल्यूम के बराबर होगा।
यानी एक्चुअली यहाँ पर भी हमें वॉल्यूम ही फाइंड करना है। और ध्यान दीजिएगा कि जो ये वॉल्यूम होगा इस पूरे मॉडल का, वो देखिए इस कोन के अंदर कंटेंट एयर प्लस इस सिलेंडर के अंदर कंटेंट एयर प्लस इस कोन के अंदर कंटेंट एयर, इन तीनों के अंदर जो कंटेंट एयर है वो उन तीनों के वॉल्यूम के सम के इक्वल होगा। तो जो रिक्वायर्ड फार्मूला यहाँ पर है वो एक्चुअली है बराबर वॉल्यूम ऑफ कोन, वो है equal volume of cone plus volume of cylinder plus volume of cylinder plus again देखिए वॉल्यूम ऑफ कोन है। तो एक काम करते हैं, अगर हम एक ही कोन को दो बार यूज़ करने वाले हैं तो हम क्यों ना वॉल्यूम ऑफ कोन को टू से मल्टीप्लाई कर लें, यानी कि twice of volume of cone plus volume of cylinder is actually equal to volume of the model जो उस इंजीनियरिंग स्टूडेंट ने यहाँ पे बना करके दिया हुआ है। ठीक है, चलिए यहाँ पे हम फार्मूले को राइट कर लेते हैं। अगर यहाँ बात करें वॉल्यूम ऑफ कोन के बारे में, लास्ट हमने क्वेश्चन में वॉल्यूम ऑफ कोन का फार्मूला यूज़ किया था और वो हमारा इक्वल था one upon three pi r square h. ध्यान दीजिएगा दोनों के आर तो सेम ही है, तो हम आर को एक यूनिट लिख सकते हैं इंटू एच, यानी वॉल्यूम ऑफ, यानी कि हाइट ऑफ कोन की बात हो रही है, जिसको मैंने कैपिटल एच से रिप्रेजेंट किया, तो ये मैंने कैपिटल कर लिया। अब यहाँ पे बोला गया वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर, और वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर का फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच। तो ये पाई आर का स्क्वायर और मैंने इसकी हाइट को स्मॉल एच ले लिया। ठीक है, देखिए देखिए मैं कैपिटल और स्मॉल एच लेने का लॉजिक ये आपको समझा देता हूँ कि देखिए दोनों के हाइट का डिफरेंस है, लेकिन देखिए दोनों के मैंने रेडियस को स्मॉल are से लिखा हुआ है क्योंकि दोनों के रेडियस सेम है और रेडियस हमारे यहाँ पे थ्री बाई टू दे दी गई है। ओके, अब इसके बाद हम काम करते हैं, वैल्यूज़ को सब्स्टिट्यूट करके थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं। तो अगर यहाँ पे twice of one upon three है तो ये हमारा टू बाई थ्री के इक्वल हो गया। अब थोड़ा सा पाई पे नज़र डाला जाए, देखिए पाई की वैल्यू को हम पुट करें या ना करें, इसके लिए हम थोड़ा आर और एच को देख लेते हैं। देखिए रेडियस आपकी है थ्री बाई टू और हाइट आपकी है टू और एट, यानी कि ना तो रेडियस और ना ही हाइट, इन दोनों में से कोई भी वैल्यू हमारे पाई, जिसका वैल्यू वैसे ट्वेंटी टू बाई सेवन होता है, इससे डिविजिबल नहीं है, तो हम पाई को पुट नहीं करते हैं, पाई को हम आखिरी में पुट कर लेंगे। आर का स्क्वायर करेंगे, यानी कि हम यहाँ पे थ्री बाई टू का स्क्वायर करने वाले हैं इंटू एच, एच का मतलब कैपिटल यहाँ पे है, यानी कि हम कोन के बारे में बात कर रहे हैं, और इसकी वैल्यू हमें यहाँ पे टू प्रोवाइडेड है। इसके बाद हम प्लस लगाते हुए इस फार्मूले में आते हैं, एक बार फिर से पाई ले लेते हैं, आर का स्क्वायर करेंगे, आर हमारे पास वही थ्री बाई टू है, स्क्वायर कर दिया हमने, इंटू एच यानी कि हाइट ऑफ सिलेंडर है, और हाइट ऑफ सिलेंडर हमने पता किया था ट्वेल्व में से फोर को माइनस करने पे वो एट आया हुआ था। थोड़े से और यहाँ पे कैलकुलेशंस कर लेते हैं, और जब यहाँ पे हम करेंगे कैलकुलेशन तो हमें मिलने वाला है two by three pi into three का स्क्वायर आपका नाइन हो गया, टू का स्क्वायर ये फोर हो गया, इंटू टू हम इनको लगा लेते हैं ब्रैकेट में, प्लस यहाँ पर भी थोड़ा सा ब्रैकेट को सॉल्व कर लेते हैं, थ्री का स्क्वायर नाइन हो जाएगा, टू का स्क्वायर फोर होगा, इंटू हमने कर लिया एट। ओके, अब देखिए थोड़ा सा यहाँ पे हम अगर ध्यान दें तो ये टू और ये टू दोनों मिला के फोर होंगे और ये फोर फोर से कैंसिल हो जाएगा, थ्री थ्री जो नाइन हो गया, यानी ये आपका हो गया थ्री पाई, प्लस लगाते हैं फोर टू जा ये एट हो गया, फोर टू जा ये एट हो गया और नाइन टू जा ये हो गया एटीन पाई। यानी कि कहने का मतलब है कि थ्री पाई और एटीन पाई जिन दोनों को ऐड करने में हमारे पास आंसर हो जाएगा ट्वेंटी वन पाई। यानी कि वो जिस वॉल्यूम के लिए बात कर रहा था कि what is volume of the combination of solid figure which has been made by combining two cone and one cylinder, its volume is equal to 21 pi centimetre cubic. ये ऐसे कह दें कि इसके अंदर जो एयर कंटेंट है that is actually equal to 21 pi. और यहाँ पे आप चाहे तो आप पाई की वैल्यू को पुट भी कर सकते हो। अगर मान लीजिए हमने पाई की वैल्यू को पुट भी कर दिया, वैसे आप इतना भी करके छोड़ सकते हो, लेकिन अगर यहाँ पे ऑप्शन आपका नहीं मिल रहा है, ऑप्शन में पाई की वैल्यू को सब्स्टिट्यूट कर दिया गया है, तो आप यहाँ पे बिल्कुल आराम से सब्स्टिट्यूट भी कर सकते हो, जहाँ पे 21 सेवन से डिवाइड हो जाएगा और 22 थ्री जा मल्टीप्लाई करने पे आपका आंसर आएगा 66 सेंटीमीटर क्यूबिक यूनिट, राइट। तो इसलिए हमें करना क्या था, देखिए पहली बात तो फार्मूले लर्न होने चाहिए, आपको फिगर बिल्कुल अच्छी तरह समझ लेना है, सारे फार्मूले की वैल्यू लाकर यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर देनी है और बिना किसी गलती के आपको बिल्कुल सही सलामत लास्ट तक सामने है। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री में बताया जा रहा है कि ये आप देख पा रहे होगे ये कंटेनर है जिसमें गुलाब जामुन भरे गए हैं। ओके, अब क्वेश्चन यहाँ पे ये कह रहा है कि अ गुलाब जामुन, इसमें कई सारे गुलाब जामुन हैं और हम ये बात हम करने वाले हैं किसी एक पार्टिकुलर गुलाब जामुन के बारे में। तो पहले हम गुलाब जामुन के बारे में समझ लेते हैं। देखिए एक्चुअली यहाँ पे बताया गया है कि जो गुलाब जामुन है उसका शेप कुछ ऐसा है कि बीच में उसके एक सिलेंडर है, यानी कि बात मैं यहाँ पे इस शेप कर रहा हूँ, ये आपका बीच में सिलेंड्रिकल पार्ट है और इसके दोनों एंड पे दो हेमिस्फेरिकल पार्ट को स्टक करके एक गुलाब जामुन का शेप दिया गया है, राइट। और अगर यहाँ पे डायमेंशंस के बारे में बात करें तो उसकी जो पूरी लेंथ है वो 5 सेंटीमीटर है और जो डायमीटर है वो आपका है 2.8 सेंटीमीटर। ध्यान दीजिएगा, अगर डायमीटर ये आपका 2.8 है तो इसकी रेडियस हमारी हो जाएगी हाफ ऑफ डायमीटर, यानी कि 2.8 का हाफ करेंगे तो आपको 1.4 आ जाएगा। ओके, तो ये रेडियस आपका 1.4 हो गया इस हेमिस्फीयर का, वही रेडियस होगा 1.4 इस हेमिस्फीयर का और वही होगा रेडियस इस सिलेंडर का जो कि 1.4 हो जाएगा। तो देखिए अगर पूरे शेप की लेंथ आपकी 5 सेंटीमीटर है और आपने 1.4 सेंटीमीटर ये मेजर कर दिया, 1.4 सेंटीमीटर ये मेजर कर दिया, तो क्या रिमेन हुआ यहाँ से लेकर के यहाँ तक, which is the height of the cylinder. हम उसको 5 में से इन दोनों का सम यानी कि 1.4 1.4 ऐड करने पे जो 2.8 आएगा, अगर उसे माइनस कर दें तो हमें यहाँ पे जो हाइट ऑफ द सिलेंडर है वो मिल जाएगी 2.2 सेंटीमीटर। ओके, अब यहाँ पे क्वेश्चन में कंडीशन दी गई है कि जो शुगर सिरप पाया जाएगा in one gulab jamun that is equal to 30% of its volume. और तब हमें फाइंड करना है कि at what amount the sugar syrup will be found in 45 gulab jamun. यानी हमें करना क्या है कि पहले हमें इसमें एक गुलाब जामुन का वॉल्यूम निकाल लेना है, फिर उसके अंदर प्रेजेंट शुगर सिरप को जान लेना है। कैसे निकालेंगे तो उसका 30% करके हम निकाल लेंगे। और जब हम एक गुलाब जामुन के अंदर पाए जाने वाले शुगर सिरप की मात्रा जान जाएँगे तब उसे मल्टीप्लाई कर देंगे 45 से, और हम उस इस जार में रखे गए सभी गुलाब जामुन में कितना शुगर सिरप पाया जाएगा हम उसको आराम से निकाल सकते हैं। ओके, तो ये देखिए आपका क्वेश्चन था। अब यहाँ थोड़ा इसको हम सोल्यूशन को करने का प्रयास करते हैं, तो ध्यान दीजिएगा। तो पहले यहाँ पे मैं सारी डायमेंशंस को लिख लेता हूँ। जैसा मैंने अभी बताया आपको कि हमें यहाँ पे गिवन है कि जो रेडियस है वो हमारी हो चुकी है 1.4 सेंटीमीटर। ओके, दोनों की रेडियस सेम हो गई, 1.4 सेंटीमीटर हो गई। और अगर यहाँ पे हम बात करें कि जो हाइट होगा उस सिलेंड्रिकल पार्ट का, जिसको मैं सिलेंडर कह सकता हूँ, वो हमने 5 में से 2.8 माइनस करके निकाल लिया, तो वो आ चुका है 2.2 सेंटीमीटर। तो सबसे पहले यहाँ पे हम वॉल्यूम फाइंड कर लेते हैं, और जो वॉल्यूम का फार्मूला हम यहाँ पे यूज़ करेंगे, देखिए वो वॉल्यूम का फार्मूला होगा twice of volume of hemisphere, क्योंकि यहाँ देखिए दोनों एंड पे दो हेमिस्फीयर है, सारी डायमेंशन सेम है, तो हम किसी एक का वॉल्यूम निकाल कर 2 से मल्टीप्लाई कर सकते हैं तो उसका ट्वाइस हो जाएगा। तो ये हमने कर लिया twice of volume of hemisphere, और फिर ऐड कर देंगे जो सेंटर में हमारा शेप है जो कि सिलेंडर है, यानी कि volume of cylinder, volume of cylinder. Okay, चलिए यहाँ पे हम थोड़े से वैल्यूज लेकर आते हैं। वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फीयर के बारे में बात करें तो वही फार्मूला फिर से आएगा two by three pi r cube. ध्यान दीजिएगा हेमिस्फीयर आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म है क्लास टेंथ के बोर्ड एग्जामिनेशन के लिहाज से। और अगर यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर के बारे में बात करें तो इसका फार्मूला वही पाई आर स्क्वायर एच। ठीक है, 2 से मल्टीप्लाई करा लेते हैं तो टू जाए आपका हो गया फोर बाई थ्री। अब देखिए पाई की वैल्यू को यहाँ पे हम सब्सटीट्यूट करें या नहीं करें, अगर इस बात पे हम ध्यान दें तो देखिए पाई हमारा आएगा ट्वेंटी टू बाई सेवन और रेडियस हमारी है वन पॉइंट फोर, तो सेवन से वन पॉइंट फोर इजीली डिविजिबल है, तो यहाँ पे हम पुट कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे पाई की वैल्यू पुट कर दिया, आर का हम क्यूब करेंगे, आर विच इज़ 1.4, यानी कि 1.4 का हमें क्यूब करना पड़ेगा, तो मैंने इसको एक्सपेंड करके लिख लिया। आगे ये प्लस ले लेते हैं, एक बार फिर पाई की वैल्यू को पुट कर लेते हैं, आर का स्क्वायर करेंगे तो हम 1.4 इंटू वन पॉइंट फोर कर लेंगे। अगर हाइट के बारे में बात करें तो हाइट हमने अभी 2.2 निकाला हुआ है। ओके, अब देखिए थोड़े से यहाँ पे हमें कैलकुलेशंस करने होंगे, और अगर थोड़े से हम कैलकुलेशंस पे ध्यान दें तो सेवन टू जा फोर्टीन ये हमारा आराम से कैंसिल हो गया, और थ्री बचा, थ्री से इन चारों पाँचों में से कोई वैल्यू कटने वाली नहीं है। अगर यहाँ पर आए तो फिर वही बात, सेवन टू जा फोर्टीन ये हमारा कैंसिल हो जाएगा, और ये तो मान लीजिए डिनोमिनेटर फ्री हो गया।
लेकिन देखिए अब इसके डिनोमिनेटर में वैल्यू बची हुई है, मतलब हमें 4 को, 22 को, 0.2 को, 1.4 को और इस 1.4 को, इन पांचों नंबर्स को मल्टीप्लाई करना होगा। और जब इन सबका मल्टीप्लाई कर लेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा 34.496। इसका डिनोमिनेटर 3 है, ये हम लगा लेते हैं। एक्चुअली मैंने मल्टीप्लाई कर लिया है, आप इसे चेक कर लीजिएगा। आगे ये प्लस लगा लेते हैं। अब यहाँ पे 22, 0.2, 1.4 और 2.2, जब इन सभी चारों नंबर का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा आएगा 13.552। ओके, अगर यहाँ पे थोड़े से और हम कैलकुलेशंस कर लें, यानी कि मैं बात कर रहा हूँ 34.496 को 3 से डिवाइड करने का, तो ये हमारा करीब 11.5 आ जाएगा। और जब उसमें हम 13.552 को ऐड कर देंगे तो ऐड करने के बाद हमारा जो आंसर है वो हो जाएगा 25.052। यानी देखिए आपने यहाँ पे पता कर लिया कि यहाँ पे आपने पता कर लिया कि ये आ गई वो वॉल्यूम जो एक गुलाब जामुन का होगा। लेकिन अब हमें यहाँ पे निकालना क्या है कि शुगर सिरप कितना पाया जाएगा 45 गुलाब जामुन में। तो पहले हम ये निकाल लें कि एक गुलाब जामुन में कितना शुगर सिरप पाया जाएगा, तो उसको 45 से मल्टीप्लाई कर देंगे। और अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन जो शुगर सिरप पाया जाएगा वन गुलाब जामुन में, that is equal to 30% of its volume. यानी कि अभी यहाँ पे हम अगर और कुछ करना चाहें तो सबसे पहले यहाँ पे हमें इसके वॉल्यूम का 30% करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम पहले वही कर लेते हैं, यानी कि मैं बात कर रहा हूँ पता करने की amount of sugar syrup found in one gulab jamun. तो आप यहाँ पे देख पा रहे होगे कि मैंने यहाँ पे 30% ऑफ वॉल्यूम ले लिया है। और जब यहाँ पे हम 30% ऑफ इट्स वॉल्यूम फाइंड कर लेंगे तो 30% का हमने परसेंट हटा दिया, डिनोमिनेटर में 100 लगा लिया और मल्टीप्लाई कर देंगे 25.052 से, तो पूरा हमें कैलकुलेट कर लेने के बाद जो वैल्यू है वो करीब आएगी 7.5156। चूँकि ये भी आपका वॉल्यूम ही होगा तो हम कह सकते हैं कि इसकी भी जो यूनिट है वो सेंटीमीटर क्यूब आ जाएगी, क्योंकि हम 30 के जीरो को 100 के जीरो से काट चुके हैं, हम इसको मल्टीप्लाई 3 से करेंगे और चूंकि हमारे पास डिनोमिनेटर में 10 बचा हुआ था तो डेसिमल जो है वो एक प्लेस और अंदर आ जाएगा, तो ये 7.5156 हो गया क्योंकि इसमें 3 से मल्टीप्लाई भी कर दिया गया है, राइट। तो देखिए हमने यहाँ पे ये निकाल लिया कि एक गुलाब जामुन में at what amount sugar syrup is found, लेकिन हमें तो पता नहीं करना था, हमको पता करना था कि शुगर सिरप कितना पाया जाएगा इन 45 गुलाब जामुन। तो देखिए अगर एक गुलाब जामुन में इतने वॉल्यूम के बराबर शुगर सिरप पाया जाएगा तो शुगर सिरप जो पाया जाएगा इन 45 गुलाब जामुन वो हो जाएगा बराबर 7.5156 मल्टीप्लाई बाई 45। तो थोड़े से हम टर्म्स बनाकर लिख लेते हैं, तो लिखा जाएगा sugar syrup found in 45 gulab jamun is equal to 7.5156 multiply by 45, क्योंकि देखिए सबको पता है कि अगर एक गुलाब जामुन में इतना क्यूबिक सेंटीमीटर शुगर सिरप पाया जाएगा तो 45 में कितना होगा, मल्टीप्लाई तो कर देंगे, और जब हम इन दोनों का मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास आएगा 338.202 सेंटीमीटर क्यूब, जिसको आप चाहो तो डेसिमल केवल दो प्लेस तक यानी कि 338.2 सेंटीमीटर क्यूब तक लिख सकते हो। यानी देखिए कहने का मतलब यहाँ पे सिर्फ इतना था स्टूडेंट की थोड़ी सी आपको समझदारी यहाँ पे दिखानी है कि इसमें क्या क्वेश्चन बोला गया था। एक बार फिर हम सारा क्वेश्चन समझ लेते हैं। देखिए क्वेश्चन में गिवन था कि अगर एक गुलाब जामुन का जो शुगर सिरप है वो उसके वॉल्यूम का 30% होगा तो 45 गुलाब जामुन का शुगर सिरप कितना होगा। तो बस हमारे देखिए इतनी अप्रोच यहाँ पे है कि हम अगर एक के वॉल्यूम को फाइंड कर लें, जो कि वॉल्यूम फाइंड करना काफ़ी आसान है, केवल यहाँ पे दो शेप को कंबाइन कर दिया गया जिसमें से एक शेप बिल्कुल आइडेंटिकल है, यानी कि मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे इन दोनों हेमिस्फीयर्स के बारे में। अगर देखिए हेमिस्फीयर के रेडियस बराबर हो गए तो कॉमन सी बात है उनके वॉल्यूम बराबर हो जाएंगे, क्योंकि उसमें एक ही तो होता है, वो होता है उसका रेडियस। तो इसलिए मैंने फार्मूले में ट्वाइस ऑफ हेमिस्फीयर के वॉल्यूम को ले लिया है और फिर उसमें हम बीच का जो पार्ट था सिलेंडर उसको ऐड कर देंगे। और जब इस पूरे का वॉल्यूम हम फाइंड कर लेंगे तो वॉल्यूम को फाइंड कर लेने के बाद हम चलेंगे इसके अंदर कितना अमाउंट शुगर सिरप पाया जाएगा उसके लिए, और इसका टर्म हमें कह रहा था कि केवल 30% पाया जाएगा, तो हमने वॉल्यूम का 30% फाइंड किया। यहाँ पे आप देख पा रहे होगे कि 30% ऑफ जब हमने वॉल्यूम किया तो वो आया 7.5156। तो ये आ गया amount of sugar syrup which was found in only one gulab jamun, but we have to find the same thing for the 45 gulab jamun. तो हमने एक के अमाउंट को 45 से मल्टीप्लाई करवा दिया और हमें ओरिजिनल या टोटल या फाइनल जो भी कह लीजिए वो आंसर मिल जाएगा, which is 338.2 centimetre cube, right. तो स्टूडेंट देखिए हमारे पास आगे आता है क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 4 में हमें ये बात समझाया गया है कि अ पेन स्टैंड, देखिए फिगर आप यहाँ पे देख पा रहे होगे कि ये हमारे पास क्यूबाइडिकल बेस है और देखिए उस बेस में 4 यहाँ पे बोला गया है जो नंबर ऑफ पेन यहाँ पे होल्ड करने के स्पेस बनाए जाएंगे वो सब मिलाकर के 4 कॉनिकल डिप्रेशंस बनाए जाएंगे। देखिए कॉनिकल का मतलब हो गया कि जो इसका बेस है वो कोन का होगा। आप यहाँ पे कोई भी पेन उठाकर इसके टिप को देख सकते हैं, किसी भी पेन का जो टिप होता है वो हमेशा कोन के शेप में होता है। तो ये कुछ जब हम पेन को ऐसे उसमें लगाएंगे तो ये उसमें जा करके फंस जाए, इसमें जा करके रह जाए, इसके लिए इसमें कोन के जैसा डिप्रेशन बनाया गया, यानी कि इस क्यूबिकल शेप की लकड़ी में से कुछ अमाउंट ऑफ लकड़ी को काट के निकाला जा रहा है ताकि इसमें एक डिप्रेशन बन जाए। और अगर यहाँ बात करें इस लकड़ी के, इस वुड के डायमेंशंस के बारे में, तो डायमेंशंस हमें 15 बाई 10 बाई 3.5 दिया हुआ है, यानी वे क्रमशः एल बी एच है, लेंथ, ब्रीथ और हाइट है। और अगर हम इस डिप्रेशन के डायमेंशन के बारे में बात करें तो डायमेंशन चूँकि डिप्रेशन चूँकि ये कोन के शेप में है तो कोन की जो रेडियस है वो हमें 0.5 सेंटीमीटर बताई गई है, और जो डेप्थ है जो कि हाइट ऑफ कोन होगा वो 1.4 सेंटीमीटर होगा।
और इस सिचुएशन में हमें पूरे वुड का वॉल्यूम फाइंड करना है। हमें अगर ऐसे बात करें कि पूरे वुड का मतलब हो गया उसमें जो अमाउंट ऑफ वुड बची है उसका हमें वॉल्यूम पता करना है। ओके, देखिए वही सारी बातें मैंने यहाँ पर भी नोट किया हुआ है कि जो डायमेंशन ऑफ क्यूबॉइड है वो 15 बाई 10 बाई 3.5 सेंटीमीटर है, जो रेडियस ऑफ कोन है 0.5 सेंटीमीटर होगा, जो हाइट ऑफ कोन है वो 1.4 सेंटीमीटर होगा। And now we have to here find volume of the wood, या ऐसे बोले कि remaining wood in the entire stand. Okay, तो ध्यान दीजिएगा जो हमारे पास लास्ट क्वेश्चन हो रहे थे उन सब में एक प्रकार से वॉल्यूम को बढ़ाया जा रहा था कई फिगर को कंबाइन करने के बाद, लेकिन यहाँ पर देखिए इस पूरे क्यूबाइड में से ये जो फिगर है ये यहाँ पे कंबाइन तो हुआ है लेकिन डिप्रेशन बनाया। डिप्रेशन मतलब इसमें खोखला ऐसे कर रहे हैं, राइट। जब इस पार्ट को खोखला करेंगे तो हमने यहाँ पे क्या किया कि एक क्यूबाइड में से, आप यहाँ फिगर को ध्यान से समझिएगा, हम एक क्यूबाइड में से, हम एक क्यूबाइड में से चार ये जो हमारे पास छोटे-छोटे कोन हैं, हमने इन चारों कोनों के वॉल्यूम के बराबर लकड़ी इसमें से निकाल दिया, मतलब हमने क्यूबाइड के वॉल्यूम को यहाँ पे घटा दिया। तो इस केस में जो हमारा रिक्वायर्ड वॉल्यूम है वो कुछ ऐसा हो जाएगा कि जो रिक्वायर्ड वॉल्यूम का फार्मूला है वो हो जाएगा हमारा, देखिए पहली बात तो हमें वॉल्यूम ऑफ क्यूबाइड लेना ही पड़ेगा क्योंकि पहले उसमें कितनी लकड़ी थी वो हम पता कर लेंगे इस फार्मूले की मदद से, और फिर वहाँ से माइनस कर देंगे 4 times of volume of one cone. देखिए चूंकि चारों कोनों का शेप जो है वो आइडेंटिकल है, तो अगर हम किसी एक शेप के वॉल्यूम को 4 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हम चारों का एक साथ वॉल्यूम जान जाएंगे, और जब हम इन चारों का एक साथ वॉल्यूम जान जाएंगे तो क्यूबाइड के वॉल्यूम से माइनस करते ही हम वहाँ पे ईजिली अपने काम को कर सकते हैं। ओके, तो अगर आप बात करें थोड़े से फार्मूले के बारे में तो वॉल्यूम ऑफ क्यूबाइड का फार्मूला आपको पता ही होगा, length into breadth into height minus वही बात फिर से 4 times of volume of one cone one upon three pi r square h. Okay, तो चलिए यहाँ पे ला करके हम सारी वैल्यू सब्सटीट्यूट कर लेते हैं। तो लेंथ, ब्रीथ और हाइट की वैल्यू हमें यहाँ पे 15 बाई 10 बाई 3.5 दिया है, तो हम 15 बाई 10 बाई 3.5 ले लेते हैं। आगे माइनस की बात है, फिर बोला गया 4 टाइम्स ऑफ वन अपान थ्री जो कि फोर अपान थ्री हो जाएगा। देखिए यहाँ पे पाई की वैल्यू हमें लेनी है कि नहीं, अगर इस पर हम ध्यान दें तो हमें रेडियस या हाइट दोनों में से कोई वैल्यू ले लेते हैं जो 7 से डिविजिबल हो, यानी कि 1.4 है तो हम ले सकते हैं। तो हमने पाई को ले लिया, यहाँ पे आर का स्क्वायर करें, आर हमारा 0.5 है तो हमें 0.5 का स्क्वायर करना होगा। हाइट के बारे में बात करें तो हाइट यहाँ हमें 1.4 दे रखा उसने। ओके, अब देखिए थोड़ा सा यहाँ पे हम कैलकुलेशंस कर लेते हैं। देखिए जब 15 को, 10 को और 3.5 को, जब हम इन तीनों वैल्यूज़ को आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे, 15 को, 10 को और 0. तो हमें यहाँ पे 525 मिल जाएगा, डेसिमल जीरो को हटा देगा। ओके, आगे माइनस कर लेते हैं। देखिए 7 से हमारा ये 0.4 इजीली कट, 1.4 इजीली कट जाएगा 0.2 टाइम्स में। अब हमको 4 को, 22 को, 0.5 के स्क्वायर को और 0.2 को, इन चारों वैल्यूज़ को आपस में मल्टीप्लाई करना है और उन्हें डिवाइड हमारा ये 3 करेगा। ओके, तो अगर हम इन चारों वैल्यूज़ को मल्टीप्लाई कर लें तो मल्टीप्लाई कर लेने के बाद हमारे पास आएगा 4.4 और 3 जो था डिनोमिनेटर में वो हमने यहाँ पे ऐसे ही लिख लिया। ओके, तो फाइव फोर पॉइंट फोर अगर हम थ्री से डिवाइड करें तो हमारा ये हो जाएगा 4.4 divide by three which is equal to four point which is equal to one point four six seven. और हम चाहें तो 1.467 को यहाँ पे लिख सकते हैं कि चूँकि 1.467 इज़ इक्विवेलेंट टू, या हम इक्वल टू भी लिख सकते हैं 1.46 लिख लीजिए या 1.47 लिख लीजिए। वैसे हम डेसिमल के दो ही प्लेस तक लिखते हैं, तो हमने इसको इसके इक्विवेलेंट कर दिया। तो देयरफॉर हम चाहें तो 525 माइनस वन पॉइंट फोर सिक्स भी लिख सकते हैं, और जब इसको हम माइनस कर देंगे 525 में से 1.46 को, तो जो हमारा आंसर है वो आएगा 523.54। और अगर यहाँ पे बात करें कि यहाँ हमसे पूछा क्या गया था, तो चूँकि ये वॉल्यूम था तो इसकी जो यूनिट है वो सेंटीमीटर क्यूब हो जाएगी। यानी स्टूडेंट बात यहाँ पे ये है कि अगर हम किसी क्यूबिकल शेप जो कि 15 बाई 10 बाई 3.5 लेंथ विड्थ और हाइट का है, तो यहाँ से अगर हम 4 डिप्रेशंस कोन के हॉलोड आउट कर देंगे तो जो वुड का रिमेनिंग एरिया होगा वो 523.54 सेंटीमीटर क्यूब के बराबर होगा। तो देखिए स्टूडेंट आगे हम यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 5 सॉल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 5 हमें ये कह रहा है कि a vessel is in the form of an inverted cone. ध्यान दीजिएगा, ये मैंने वेजल बनाया हुआ है। हमारे पास कोई वेजल है जो कि एक इन्वर्टेड कोन के फॉर्म में है और इसकी जो हाइट है वो 8 सेंटीमीटर है, जो उसकी रेडियस है वो हमें बोला गया 5 सेंटीमीटर है, जो कि रेडियस यहाँ पे टॉप पे है। और एक बात हमें बोला गया है कि इसका जो टॉप है वो ओपन है। फिर देखिए आगे बोला गया है it is filled with the water up to the brim. देखिए यहाँ पे एक टर्म है ब्रिम, ब्रिम के बारे में थोड़ा समझते हैं। देखिए ब्रिम का मतलब हो गया कि इसमें उतना पानी भर दिया गया है कि अगर इसमें हम एक बूंद भी और पानी डालें तो वो पानी इसमें ना जाकर के बाहर गिर जाएगा। ये होता है ब्रिम का कॉन्सेप्ट, यानी जहाँ पर बिल्कुल भी अब जगह न बची हो किसी और चीज़ को अंदर कंटेन कर लेने की, जिसकी डेंसिटी बराबर हो इसके वो। थोड़ा मैं यहाँ पे फिजिक्स के टर्म्स में बातें कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे वही होने वाला है। देखिए आगे बोला गया है कि व्हेन लीड शॉट्स, अब यहाँ पे कुछ कांच की गोलियाँ डाली जाती हैं और जो कांच की गोलियाँ हैं वो एक्चुअली स्फीयर के शेप में है, जिसका जो रेडियस है वो 0.5 है। यानी कि इसी में, इस स्फीयर के शेप में कुछ लीड की बॉल फेंकी जाती है, इसमें शॉर्ट की जाती है, तो होता क्या है, तो हमें किताब में बताया जा रहा है कि जो 1/4 ऑफ द वाटर है वो flows out. 1/4 of the water flows out का मतलब हो गया, ध्यान दीजिएगा, पहले इसमें केवल पानी भरा हुआ था, फिर हमने यहाँ पे सॉलिड यानी कि स्फेरिकल बॉल डाल दिया, तो आपको पता है स्फीयर या सॉलिड का जो डेंसिटी होता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है। तो अगर यहाँ पे पानी डालेंगे तो पानी तो वापस हमारा बाहर गिर जाएगा क्योंकि इसमें अप टू द ब्रिम पानी ऑलरेडी भरा हुआ है। लेकिन जब किसी डेंसर ऑब्जेक्ट को, डेंसर सॉलिड ऑब्जेक्ट को इसमें हम इमर्ज करेंगे, डालेंगे, तो वो तो अपना एक स्पेस बना लेगा इसके अंदर जा करके, क्योंकि इसकी डेंसिटी ज़्यादा होती है। लेकिन जो इसके अंदर water up to the brim भरा, भरा हुआ था, लेकिन जो इसके अंदर water up to the brim भरा हुआ था, तो जितने वॉल्यूम के बराबर इसमें हम सॉलिड को डालेंगे ठीक उसी के वॉल्यूम के बराबर यहाँ से पानी बाहर निकल जाएगा। और हमें क्वेश्चन बोल दिया है कि जो पानी ऊपर से बह जाएगा that is equal to one upon four of the volume. और किसका वॉल्यूम, तो इस कोन का वॉल्यूम है। यानी यहाँ हमें ये कर लेना है कि पहले हमें इस कोन का वॉल्यूम फाइंड करना है और उस कोन का वॉल्यूम फाइंड करने के बाद इसके अंदर किस वॉल्यूम की या कितने स्फेरिकल बॉल डाल दिए गए, चूँकि क्वेश्चन में आगे बोला गया है कि find the number of lead shot dropped in the vessel, यानी इसमें कितने कांच की गोलियाँ डाल दी गई हैं उसकी आप संख्या बताइए। ओके, तो देखिए मैंने यहाँ पे कुछ टर्म लिखा है कि जो वाटर फ्लोन आउट है, जो वाटर पानी बह जाएगा वो एक्चुअली बराबर होगा volume of the spherical balls की, और हमें इसकी संख्या नहीं पता है तो एक काम करते हैं, लेट कर लेते हैं। लेट जो नंबर ऑफ स्फेरिकल बॉल्स है जिसको इसमें इमर्ज किया जाएगा, जिनको इसमें सॉर्ट किया जाएगा, उनकी जो संख्या है वो चलिए हम x मान लेते हैं, राइट, हम उसकी संख्या को x मान लेते हैं। और अगर यहाँ पे बात करें सबसे पहले हम क्या करेंगे, तो देखिए वही है कि सबसे पहले यहाँ हमें ये निकालना पड़ेगा कि जब इसमें गोलियाँ वगैरह नहीं डाली गई थी तब इसका वॉल्यूम कितना था। यानी कि मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ सबसे पहले इस कोन के वॉल्यूम को फाइंड करने की, मतलब मैं ये जानना चाहता हूँ कि इसमें कितना अमाउंट का वाटर भरा हुआ है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम निकाल लेते हैं वॉल्यूम ऑफ वाटर। और आपको पता होना चाहिए कि वॉल्यूम ऑफ वाटर के लिए हम इस शेप के वॉल्यूम को यूज़ करेंगे, तो शेप हमारा कोन है, यानी कि फार्मूला हमारा कोन का लग जाएगा। कोन का फार्मूला होता है one upon three pi r square h. Okay, तो अगर यहाँ पे हम थोड़े से और बात करें वैल्यू को सब्स्टिट्यूट कर लेने के बाद, तो हमने वन अपान थ्री ले लिया। अगर हम पाई के बारे में बात करें, चलिए हम पाई को पाई ही रहने देते हैं, क्योंकि यहाँ पे रेडियस और हाइट दोनों में से कोई भी वैल्यू पाई से डिविजिबल नहीं है। जब भी मैं पाई के बारे में बात करूँगा तो मैं बात कर रहा हूँ सेवन से डिविजिबल होने की। यहाँ पे आर का स्क्वायर करेंगे तो आर आपका फाइव है, तो फाइव का स्क्वायर हो जाएगा। इसके बाद हम बात करेंगे हाइट, तो हाइट हमें यहाँ पे एट दी गई है। थोड़ा सा यहाँ पे कैलकुलेशन कर लेते हैं। तो जब आप कैलकुलेशन करेंगे तो ये वन अपान थ्री हो गया, पाई ले लिया हमने, आर का स्क्वायर करेंगे तो ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, इंटू एट कर लेंगे। यानी कि ओवरऑल कैलकुलेट कर लेने के बाद हमारे पास आएगा ट्वेंटी फाइव एट या two hundred divide by three into pi, यानी कि two hundred divide by three pi centimetre cube volume आया हुआ है वाटर का, which is filled in the cone, which is filled in the inverted cone, या जो ये वेजल था। ओके, अब आगे बोला गया है कि जब इसमें लीड और शॉर्ट्स, जब इसमें लीड को शॉर्ट किया जाएगा, जब इसमें स्फेरिकल बॉल डाली जाएँगी, तो इसका one upon four of the water flows out हो जाएगा। ओके, यानी कि वो पानी बाहर निकलेगा जितना वॉल्यूम इसका बढ़ेगा। ऐसे हम भी कह सकते हैं कि जो पानी बहेगा वो actually volume of spherical ball के बराबर होगा। तो एक काम करते हैं, अगर हमें स्फेरिकल बॉल की रेडियस पता है, जो कि हमें सवाल में बताया गया था कि 0.5 सेंटीमीटर होने वाला है, तो यहाँ पे हम इसी के साथ वो पता कर लेते हैं कि what is volume of one spherical ball. Okay, तो थोड़ा सा यहाँ पे हम वो भी काम कर लेते हैं।
कि वॉल्यूम ऑफ फाइंड कर लें वन स्फेरिकल बॉल। ओके, तो स्फेरिकल बॉल का शेप है तो हम स्फीयर का वॉल्यूम निकालेंगे। तो यहाँ पे हम फार्मूला यूज़ करेंगे four upon three pi R cube फार्मूले को। तो ये हमारा हो गया फोर अपान थ्री पाई हमने लिया, आर का हम करेंगे क्यूब, यानी कि हम 0.5 का यहाँ पे क्यूब लेने वाले हैं। ओके, तो 0.5 point five into zero point five into zero point five हम कर देंगे तो हमारे पास यहाँ पे जो टोटल आंसर है वो हो जाएगा five into five into five, यानी कि zero point one two five into four divide by three into pi. Okay, तो देखिए ये हमारे पास आंसर आ चुका है। अभी मैंने इसको मल्टीप्लाई नहीं किया है, हम आगे इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे, या आप मल्टीप्लाई भी कर लीजिए। मल्टीप्लाई कर लेते हैं, फोर फाइव जा ट्वेंटी, फोर टू जा एट, टू मिला करके टेन, फोर वन जा फोर और वन मिला के हमारा ये हो जाएगा फाइव। अगर डेसिमल्स लगा दिए जाए तो हम यहाँ पे लगाएंगे डेसिमल थ्री प्लेस पे, यानी कि कहने का मतलब यहाँ पे स्टूडेंट्स ये है कि जो हमारा वॉल्यूम ऑफ स्फेरिकल बॉल है, वन बॉल की बात मैं कर रहा हूँ, वो 0.5 डिवाइड बाई थ्री पाई के इक्वल है। तो देखिए अगर एक स्फेरिकल बॉल का वॉल्यूम 0.5 बाई थ्री पाई है तो एक्स स्फेरिकल बॉल इसमें डाले गए हैं, तो पूरा वॉल्यूम कितना हुआ स्फेरिकल बॉल का जो इसमें डाला गया है। उसके लिए हम यहाँ पे थोड़े से और कैलकुलेशन को आगे बढ़ाते हुए लिख लेते हैं कि if volume of one spherical ball is 0.5 divide by three pi, therefore volume of x spherical ball, volume of x spherical balls is equal to 0.5 divide by 3 pi into x centimetre cube, right. ये बात आपको समझ में आ गई। हमने बस क्या किया कि एक के वॉल्यूम को एक्स से कर दिया मल्टीप्लाई। ओके, अब देखिए हम देखिए इन दोनों टर्म्स को आपस में रिलेट करना चाहेंगे, लेकिन अभी इसमें एक कमी है। ये तो हमारा पूरा पूरा वॉल्यूम आ चुका है इस, इस स्फेरिकल बॉल का, और ये जो आया है ये आया हुआ है पूरा वॉल्यूम पानी का, लेकिन पूरा पानी तो बाहर नहीं निकला है। अभी हमने यहाँ पे लिखा है कि जो पानी बाहर निकलेगा वो उसके अंदर डाले गए स्फेरिकल बॉल के वॉल्यूम के बराबर होगा। तो स्फेरिकल बॉल का तो हमने वॉल्यूम निकाल लिया, अब हमें निकालना है जो पानी बाहर निकला, यानी कि अब यहाँ पे लिखेंगे जो वाटर फ्लो हुआ है, जो वाटर फ्लोज आउट हो चुका है वो actually one upon four of volume of the water था, ओके, ना कि पूरा वाटर था। तो यहाँ पे हम लिखेंगे उसके लिए कि जो पानी बहा है वो one upon four of volume of water, यानी कि two hundred upon three into pi के बराबर होगा। अगर यहाँ पे हम वन अपान फोर से थोड़ा सा कैंसिल करना चाहें तो फोर इसको आराम से कैंसिल कर देगा, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी इंटू ज़ीरो यानी कि फिफ्टी पाई बाई थ्री। यानी यहाँ पे वो सिचुएशन बन चुकी है कि अगर वन अपान फोर ऑफ जो पानी बाहर निकला है उसकी मात्रा के बारे में बात करें तो वो fifty pi by three centimetre cube होगा, और यहाँ से जब हमने पूरे वॉल्यूम को फाइंड किया स्फीयर के तो वो आ चुका है zero point five pi by three into x. तो according to to the question ये दोनों वैल्यूज आपस में बराबर होनी चाहिए। तो देयरफॉर अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हम लिख सकते हैं 0.5 by three pi into x is actually equal to nothing but fifty three pi by but fifty pi by three. और यहाँ से हम x को आराम से पता कर सकते हैं which is the required value, क्योंकि वही हमको पता करना है कि how many leads are dropped in the vessel, जिसकी संख्या को मैं x माना हूँ। तो अगर x के बारे में बात करें तो 50 पाई बाई थ्री यहाँ पे पहले से था, ये पूरी वैल्यू आके यहाँ पे इन्वर्ट हो जाएगी, यानी कि 0.5 pi by three, three by zero point five into pi बन जाएगा। ओके, तो देखिए पाई आपका पाई से कैंसिल हो गया, थ्री हमारा थ्री से डिवाइड हो जाएगा। अगर यहाँ पे डेसिमल्स को हटाना चाहें हम लोग तो हमें टेन से मल्टीप्लाई करना होगा, तो हम टेन से डिवाइड भी कर देंगे, तो ये टेन इस डेसिमल को हटा देगा। अब हमारे पास बच गया फाइव, फाइव से हम डिवाइड करेंगे फिफ्टी को तो हमारा टेन टाइम्स में डिवाइड हो जाएगा। अब हमारे पास बचा ये वाला टेन और एक ये वाला टेन, और हमारे पास ना ही डिनोमिनेटर में कुछ नजर आ रहा है ना ही न्यूमरेटर में beside then this two tens. तो हम टेन को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो इस प्रकार हमें जो नंबर ऑफ स्फेरिकल बॉल जो ड्रॉप किए गए थे इन द वेजल वो हो जाएंगे इक्वल 100 पीसेस। ओके, तो देखिए स्टूडेंट, कहने का मतलब ये है कि ये भी क्वेश्चन बहुत बड़ा नहीं था, बस थोड़े से आपको टर्म समझने थे कि यहाँ पे हम क्या करेंगे। और टर्म इतना ही था कि अगर one upon four of water flow out कर रहा है तो जो इसके अंदर स्फेरिकल बॉल डाले गए हैं उनका जो वॉल्यूम है वो भी one upon four of total volume of vessel होगा। तो ये टोटल वॉल्यूम ऑफ वेजल था, इसका हमने वन अपान फोर कर दिया तो ये आ गया, और ये हमने बराबर कर दिया उसके जो volume of total spherical ball है जो कि हमें पता नहीं था, उसको मैं एक्स माना हूँ। तो वन बॉल को निकाल करके मैंने एक्स से मल्टीप्लाई कर दिया तो पूरे का आ गया, और दोनों बराबर होने चाहिए। यही तो हमारा कंजर्वेशन ऑफ, यही तो हमारा वॉल्यूम का लॉ कहता है। तो हमने दोनों को आपस में यहाँ पे बराबर दिखा दिया और यहाँ से एक्स की वैल्यू को फाइंड कर लिया। ओके, चलिए यहाँ पे हम क्वेश्चन नंबर सिक्स स्टूडेंट देखिए हमारे पास, तो हमारे पास सामने क्वेश्चन नंबर सिक्स है। क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है कि एक आयरन पोल है जो दो सिलेंडर के कंसिस्टेंसी से मिलके दो सिलेंडर को आपस में सरमाउंट करके बनाया गया है। अगर यहाँ पे हम बेस सिलेंडर के बारे में बात करें तो जो हमारा सिलेंड्रिकल बेस है वो 220 सेंटीमीटर हाइट का और 24 डायमीटर का है। तो 24 सेंटीमीटर डायमीटर और 220 सेंटीमीटर हाइट का हमारा सिलेंड्रिकल बेस है, और इसके ऊपर सरमाउंटेड है, यानी कि अब सरमाउंटेड हम कहेंगे तो ऊपर नहीं बोलेंगे, तो इसके ऊपर एक माउंट किया गया ऐसा बोल सकता हूँ, जो कि एक और सिलेंडर ही है, और उसकी जो हाइट है वो 60 सेंटीमीटर है, और जबकि उसका जो रेडियस है देखिए वो हमें 8 सेंटीमीटर यहाँ पे दे दिया गया है। और फिर बोला गया है कि फाइंड करिए मास ऑफ द पोल. और अगर बात करें यहाँ पे मेजरिंग स्केल के बारे में या डेंसिटी स्केल के बारे में, तो मैं यहाँ पे मास ऑफ पोल तो फाइंड करना है, और कंडीशन है दी गई है कि जो 1 सेंटीमीटर क्यूब है वो 8 ग्राम ऑफ मास के बराबर है। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे लिखा 1 सेंटीमीटर क्यूब, और आपको देखकर ही समझ लेना है कि सेंटीमीटर क्यूब एक्चुअली इसका वॉल्यूम होता है। तो हमें क्या करना है कि इस पूरे जो आयरन के पोल है जिसमें दो सिलेंडर को कंबाइन करके बनाया गया है, देखिए पहला ऐसा क्वेश्चन है जहां पे दोनों के रेडियस डिफरेंट हुए हैं। अभी तक हम जो भी क्वेश्चन कर रहे थे सब में लगभग उनकी रेडियस बराबर ही चल रही थी। तो यहाँ पे हमें थोड़े से ध्यान से करना है वैल्यू।
तो अगर यहाँ पे मैं बड़े वाले सिलेंडर के रेडियस को कैपिटल आर कहूँ, छोटे वाले को स्मॉल are कहूँ, उसी प्रकार से बड़े वाले सिलेंडर की हाइट को कैपिटल एच कहूँ और छोटे वाले की हाइट को स्मॉल एच कहूँ, तो मैं यहाँ पे दो वैल्यूज नोट कर पाऊँगा। ध्यान दीजिएगा, बड़े सिलेंडर का मतलब जो बेस है सिलेंडर का, तो उसकी डायमीटर 24 सेंटीमीटर है, यानी उसका जो रेडियस है वो उसका हाफ हो जाएगा, तो मैंने 12 लिख लिया। अब यहाँ पे आते हैं हम स्मॉलर सिलेंडर के रेडियस के बारे में, तो यहाँ पे रेडियस ही 8 दिया था, हम इसको भी 8 लिख पाएंगे। यहाँ पे कैपिटल है यानी कि बड़े सिलेंडर की बात हो रही है, तो वो हमारा 220 सेंटीमीटर था उसकी हाइट, तो हमने वो भी नोट किया। और यहाँ पे स्मॉलर का हाइट हमें दिया 60, वो हमने यहाँ पे नोट कर लिया। ओके, तो ध्यान दीजिएगा ये स्केल हम तब यूज़ कर पाएंगे जब इसका हम पूरे का वॉल्यूम पता कर लेंगे। तो यहाँ पे जो वॉल्यूम है वो आप लोग समझ चुके हैं कि दोनों के कॉम्बिनेशन को हम कर देंगे, हमारा वॉल्यूम आ जाएगा। और आपको पता है कि जो वॉल्यूम का फार्मूला होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर एच। चूँकि हमारे पास दोनों सिलेंडर ही हैं तो हम इसी फार्मूले को दो बार लिखेंगे, pi small R square into small H plus pi capital R square into capital H, जहाँ पे वही बात कि कैपिटल की वैल्यू लार्जर सिलेंडर को और स्मॉलर की वैल्यू स्मॉलर सिलेंडर को दर्शा रही हैं। ओके, अब यहाँ देखिए हमें क्वेश्चन में बोल दिया था कि पाई को हमें 3.14 पुट करना है, क्वेश्चन में भी हमें गिवन है कि पाई को हमको 3.14 पुट करना है। तो एक काम करते हैं, हम पाई को कॉमन ले लेते हैं, यानी कि 3.14 हमने कर लिया एक प्रकार का कॉमन। यहाँ पे आर का स्क्वायर इंटू एच करना है तो आर का स्क्वायर कर देंगे, आर का स्क्वायर यानी कि हम 8 का स्क्वायर करेंगे तो ये 64 हो जाएगा इंटू एच, जो कि हमारे पास यहाँ पे 60 है। ये प्लस लगा लिया मैंने, पाई मैं कॉमन कर चुका हूँ। कैपिटल आर का स्क्वायर करेंगे यानी कि हम 12 का स्क्वायर करेंगे, 12 का स्क्वायर आपका 144 हो जाएगा। यहाँ पे कैपिटल एच के बारे में बात हो रही है जो कि हमारा 220 सेंटीमीटर है। ओके, देखिए थोड़े से यहाँ पे कैलकुलेशंस करने होंगे। अगर यहाँ पे हम इसका मल्टीप्लाई कर लें तो सिक्स फोर जा हमारा ट्वेंटी फोर हो गया, सिक्स गया थर्टी सिक्स और टू ऐड करके हमारा ये हो जाएगा थर्टी एट, और ये प्लस कर लेते हैं तो हम यहाँ पे जीरो लेते हुए ट्वेंटी टू फोर जा एट्टी एट, ट्वेंटी टू फोर जा फिर से एट्टी एट, एट्टी एट और एट कैरी मिला के हो गया ninety six, twenty two one जा ट्वेंटी टू, और हम जब इसमें नाइन ऐड करेंगे तो ये हमारा कुछ थर्टी वन हो जाएगा। ओके, अब देखिए हमें इन दोनों को ऐड करके मल्टीप्लाई कर लेना है 3.14 से। तो अगर यहाँ पे हम 3840 में ऐड कर देते हैं thirty one thousand six hundred eighty, thirty one thousand six hundred eighty को अगर हम 3840 में ऐड कर देंगे तो ये हमारा आ जाएगा 35,520। और जब इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हमारी वैल्यू आ जाएगी यहाँ पे 111,532.8 सेंटीमीटर क्यूब। ओके, तो ध्यान दीजिएगा ये हमने अभी फाइंड कर लिया कि टोटल जो आयरन है इस पोल में उसका वॉल्यूम कितना है। ओके, अब ध्यान दीजिएगा, देखिए हमको इस आयरन का मास निकालना है और मास का जो यूनिट है वो कुछ ऐसा है, जो मेजरिंग स्केल है वो कह रहा है कि जो हर सेंटीमीटर क्यूब है वो 8 ग्राम ऑफ मास के इक्वल है। तो स्टूडेंट इतना ज़्यादा सेंटीमीटर क्यूब किसके बराबर होगा, हम इसी को 8 से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि जो मास ऑफ ये जो हमारा आयरन पिलर है जो कि दो सिलेंडर के कॉम्बिनेशन से मिलकर बना हुआ है, तो ये हो जाएगा equal to mass of iron pillar equal जो टोटल वॉल्यूम आया है वो मल्टीप्लाई बाई इसकी डेंसिटी के जो यूनिट है, यानी कि वन सेंटीमीटर क्यूब कितने मास के बराबर है उसके लिए। तो जो मास ऑफ पिलर है हम उसको लिख सकते हैं one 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 five thirty two point eight, जो कि वॉल्यूम ऑफ टोटल आयरन है, मल्टीप्लाई बाई एट ग्राम। और जब हम इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो मल्टीप्लाई कर लेने के बाद हमारे पास वैल्यू आ जाएगी eight nine two two six two point four. और ध्यान दीजिएगा ये आपका स-, ये आपका ग्राम आएगा, सॉरी यहाँ पे सेंटीमीटर क्यूब आप कहाँ से आएगा, क्योंकि हमने इसको, चूँकि हमने इसको मल्टीप्लाई कर दिया है कि वन सेंटीमीटर क्यूब अगर आपका एट ग्राम के बराबर है तो इतना सेंटीमीटर क्यूब कितने ग्राम के बराबर होगा, जानने के लिए इसको हम इससे मल्टीप्लाई कर देंगे। ओके, अब ध्यान दीजिएगा ये हमारा आया हुआ है ग्राम में, देखिए काफ़ी बड़ी वैल्यू ग्राम में है, तो अगर आप ग्राम को किलोग्राम में कन्वर्ट करना चाहते हैं, यानी कि in order to maintain the value in kilogram unit, हम इसको थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे। आपको पता है कि one gram is equal to one divide by one thousand kilogram. Okay, तो जब हम, अ, eight nine two two sixty two यानी कि eight hundred ninety two thousand two sixty two point four gram को अगर मैं कन्वर्ट करना चाहूँ किलोग्राम में, तो इसको जो डिवाइड करेंगे वन थाउजेंड से, तो हम यहाँ पे जब वन थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो हम थ्री जीरो से डिवाइड करेंगे तो इसके थ्री प्लेस डेसिमल आगे आ जाएंगे, यानी कि eight hundred ninety two point two six two four kilogram, या फिर आप चाहो तो eight ninety two point two six kilogram भी लिख सकते हो। यानी कि ये होगा student total volume of the iron pillar eight hundred ninety two point two six kilogram. तो देखिए ज़्यादा कुछ नहीं था, सिर्फ यहाँ पे हमें एक बात याद रखना है कि जब यहाँ पे मास की बात कभी-कभी पूछता है तो जो टोटल मास होगा वो पूरे वॉल्यूम मल्टीप्लाई बाई जिस यूनिट से मास को कंबाइन किया जा रहा है, क्योंकि इसका वॉल्यूम जब फाइंड करेंगे तो सेंटीमीटर क्यूब में आएगा, तो सेंटीमीटर क्यूब को जब मल्टीप्लाई कर देंगे एट ग्राम से तो पूरा हम यूनिट को ग्राम में कन्वर्ट कर देंगे। चूँकि ग्राम की यहाँ पे वैल्यू काफ़ी ज़्यादा बड़ी थी तो इसको हम किलोग्राम यानी कि बिगर यूनिट में कन्वर्ट कर सकते हैं, और जब बिगर यूनिट में कन्वर्ट करेंगे तो डिवाइड करेंगे थाउजेंड से, और यहाँ पे हमें पूरी यूनिट किलोग्राम के टर्म्स में मिल जाएगी। Okay, A solid consisting of a right circular cone of height 120 centimeter and radius 60 centimeter standing on a hemisphere of radius 60 centimeter is placed upright in a right circular cylinder, जो कि पहले से पानी से भरा हुआ था, और ऐसे प्रकार से रखा जा रहा है कि वो उसके बॉटम को पूरा पूरा टच कर रहा है। देखिए बात एक्चुअली ये चल रही है कि अगर देखिए यहाँ पे, ये देखिए मेरे पास मिला के तीन फिगर यहाँ पे हैं। एक तो बड़ा वाला सिलेंडर आप देख पा रहे होगे, उसके अंदर देखिए आपको यहाँ पे एक छोटा सा ये कोन दिख रहा होगा। कोन का देखिए जो बेस है वो देखिए आपका एक सिलेंडर, एक आपका हेमिस्फेरिकल बेस दिख रहा होगा। यानी बात यहाँ पे ये हो रही है कि एक हेमिस्फेरिकल बेस पे एक कोन था पहले, अब इस शेप को पूरा उठा करके एक हम पानी से भरे हुए सिलेंडर में डाल देते हैं। ध्यान दीजिएगा, पानी से भरे हुए सिलेंडर में डाल देते हैं तो एक केस फिर आएगा इसमें से जो पानी भरा हुआ था वो पानी बाहर निकल जाएगा। ओके, तो सारा तो पानी बाहर निकलेगा नहीं, पानी उतना ही बाहर निकलेगा जितना कि इस शेप का वॉल्यूम रहा होगा। ओके, और फिर आगे बोला गया है कि volume of water left in the cylinder, ये पता करिए अगर जो सिलेंडर था पहले से उसकी जो हाइट है वो 180 सेंटीमीटर और जो रेडियस है अगर 60 हो तो। फिगर समझ में आ गया आपको? देखिए एक बार फिर फिगर में समझ लेते हैं। देखिए अगर आप पहले हाइट के बारे में बात करें कोन के, तो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है जो हाइट ऑफ कोन है वो गिवन था हमें 120 सेंटीमीटर, कोन का जो बेस था उसका रेडियस हमें 60 दिया हुआ है, और कोन के बेस पे एक हमारे पास हेमिस्फीयर है जैसा हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है। तो देखिए हेमिस्फीयर और कोन दोनों के शेप को मिला करके हमारे पास एक पहले से एक फिगर था, एक मॉडल था, फिर इस मॉडल को उठा करके हेमिस सिलेंडर में डाला गया जो कि पहले से पानी से भरा हुआ था, और इसके अंदर कितना पानी बचा वो हमें जानना है। तो उतना ही पानी बचेगा जितना कि volume of cylinder minus volume of इस मॉडल के बराबर होगा। ठीक है, यानी एक्चुअली यहाँ पे जो फार्मूला हमारा यूज होने वाला है वॉल्यूम ऑफ वाटर जो लेफ्ट है इन सिलेंडर जानने के लिए, वो होगा बराबर वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर, यानी कि पूरा पानी कितना भरा हुआ था, माइनस इस मॉडल का वॉल्यूम, और ये मॉडल जो है वो पहले से दो फिगर का कॉम्बिनेशन है, तो वॉल्यूम ऑफ एच एस यानी हेमिस्फीयर प्लस वॉल्यूम ऑफ उसका टॉप जो कि कोन है। ठीक है, ये यहाँ पे हम काम करेंगे। तो जो रिक्वायर्ड फार्मूला है वो हो गया volume of cylinder minus volume of ये model which is combination of hemisphere and cone, यानी कि इन दोनों के वॉल्यूम का सम। ओके, देखिए सारी वैल्यू हमें यहाँ पे पता है, सिर्फ ला करके यहाँ पे हमें सब्स्टिट्यूट कर लेना है। अगर बात करें वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर के फार्मूले के बारे में, तो फार्मूला हमारा होता है pi r square into h. Okay, minus में लगा लिया। वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फीयर के बारे में बात करें तो फार्मूला होता है two by three pi r cube plus, अगर यहाँ बात करें वॉल्यूम ऑफ कोन के बारे में, तो वॉल्यूम ऑफ कोन का फार्मूला वही one upon three pi r square into h. ध्यान दीजिएगा सबकी रेडियस यहाँ पे सिक्सटी है, थोड़े से हाइट का दोनों का डिफरेंस है। ये जो हाइट था सिलेंडर का था, थोड़ा इसको हम कैपिटल और स्मॉल का फ़र्क समझ लेते हैं, मैंने इसको कैपिटल कर दिया। तो जो हाइट ऑफ सिलेंडर था ये हमें 180 दिया हुआ है, वैसे मैंने लिखा भी है इसको कि 180 सेंटीमीटर है। अब लाके हम सारी वैल्यू यहाँ पे पुट करते हैं। देखिए पाई की वैल्यू को पुट यहाँ पे किया जाए कि नहीं, अगर इस पर थोड़ा ध्यान दें हम लोग तो रेडियस और हाइट दोनों में से कोई भी वैल्यू पाई के डिनोमिनेटर यानी सेवन से कटने वाली नहीं है, तो अभी हम नहीं पुट करेंगे, लास्ट में देख लिया जाएगा। तो हमने पाई ले लिया, आर का स्क्वायर करेंगे, आर का स्क्वायर करने का मतलब हम 60 का स्क्वायर करेंगे, और यहाँ पे कैपिटल एच है यानी कि हाइट ऑफ सिलेंडर ही चल रहा है आपका, तो ये 180 है, हमने लिख लिया इसको। ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा ये कैलकुलेशन यहाँ पे स्ट्रांग रखना है हमें। देखिए two by three pi r cube, तो टू बाई थ्री ले लिया, पाई को नहीं पुट कर रहा मैं, आर का हम क्यूब करेंगे यानी सिक्सटी का हम क्यूब करेंगे, आगे प्लस लेकर के वन अपान थ्री लिया हमने, पाई लिया हमने, आर का स्क्वायर करेंगे यानी कि सिक्सटी का स्क्वायर करेंगे इंटू एच। देखिए कोन था तो कोन की जो हाइट है, हाइट ऑफ कोन हमारे पास वन ट्वेंटी मेंशन है। देखिए सबसे बड़ी बात यहीं पर है, अगर आप शुरुआत में हैं तो आपको सारी वैल्यू बिल्कुल सही सही एक्यूरेट लाके पुट करनी है और फिर कैलकुलेशंस में कोई गलतियां नहीं करनी है। तो अगर यहाँ पे सिक्सटी का स्क्वायर थोड़ा सा हम कर लें तो सिक्सटी का स्क्वायर तो आपको याद ही होगा, थर्टी सिक्स हंड्रेड हो जाएगा, इंटू वन एट्टी ले लिया मैंने, माइनस टू बाई थ्री कर लिया, पाई कर लिया। देखिए sixty into sixty into sixty यानी कि six into six into six करें तो आपको ये टू हंड्रेड सिक्सटीन बन जाता है, थ्री जीरो हम यहाँ पे लगा सकते हैं। और ये one upon three into pi ले लिया, सिक्सटी का स्क्वायर वही हमारा हो जाएगा थर्टी सिक्स हंड्रेड इंटू यहाँ पे वन ट्वेंटी भी हमने लगा लिया। ओके, अब देखिए हमें थर्टी सिक्स को मल्टीप्लाई इससे कर लेना है, तो हम चलिए एटीन से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। एटीन सिक्स जो हमारा हंड्रेड एट होता है, कैरी हुआ टेन, एटीन से जो फिफ्टी फोर और फिफ्टी फोर जो हम टेन ऐड करेंगे तो हमारा वो सिक्सटी फोर हो जाएगा। ओके, यहाँ से मिला के हमारे थ्री जीरोज हैं वो ले लेते हैं, पाई को भी लगा लेते हैं, माइनस लाते हैं यहाँ पे हम। अब देखिए यहाँ पे टू बाई थ्री पाई है, ये हमारा थ्री से डिविजिबल नंबर है, बिल्कुल है, तो हम थ्री से डिवाइड कर लेते हैं। थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थ्री टू जा सिक्स, यहाँ पे है तीन जीरो लगा लेते हैं, सेवेंटी टू टू जा कर लेते हैं, तो ये हमारा हो जाएगा वन हंड्रेड फोर्टी फोर, तीन जीरो है लगा करके पाई को भी ले लेते हैं साथ में, प्लस वही बात फिर से थ्री से हमारा ये भी डिविजिबल है ट्वेल्व हंड्रेड बार में। अब देखिए ट्वेल्व और ट्वेल्व ये मल्टीप्लाई करके वन फोर्टी फोर ले लेंगे, थोड़े जीरोस पे ध्यान दें तो दो यहाँ पे एक यहाँ पे सब मिला के हमारे पास तीन जीरो होगा, साथ में है पाई, ये भी हमने यहाँ पे लगा लिया। यानी देखिए एक्चुअली यहाँ पे दोनों नंबर सेम आ रहे हैं, तो one forty four, one forty four ये हमारा टू एटी एट हो चुका है, तो sixty four eight thousand pi minus one forty four, one forty four यानी कि two eighty eight thousand pi. और जब हम इन दोनों को माइनस कर लेंगे तो ये आपका थोड़ा देखिए यहाँ पे मैं रफ बगल में कर लेता हूँ, जब हम माइनस करेंगे तो ये हमारा हो गया zero zero zero, eight minus eight again zero, eight forty minus eight ये आपका सिक्स हो गया, और बचा यहाँ पे फाइव माइनस टू यानी कि थ्री। तो देखिए यहाँ पे थर्टी सिक्स पे फोर जीरो, इसके बाद है पाई। एक काम करते हैं, देखिए पाई हमें यहाँ पे पुट करने के लिए कुछ बोला तो नहीं गया है, लेकिन एक्सरसाइज की शुरुआत में बोला गया है जब तक न कहा जाए आप पाई को twenty two divide by seven लेते रहिए। ओके, तो चलिए यहाँ पे थोड़ा सा मल्टीप्लाई हम कर लेते हैं। थर्टी सिक्स पे हम ले लेते हैं फोर जीरो और इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं ट्वेंटी टू से, तो ये हमारा कुछ आ रहा है seven ninety two zero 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 zero, और डिवाइड बाई ध्यान दें तो देखिए हमारे पास यहाँ पर सेवन है, तो हम इस पूरी वैल्यू को जो आई है उसको डिवाइड भी कर लेते हैं सेवन से, तो ये हमारा कुछ आंसर आएगा one one three one four two eight point five seven. और भी कुछ चीज़ें आ रही हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है कि ये हमारा सेंटीमीटर क्यूब यूनिट आ रहा है। ओके, और देखिए यहाँ पे अगर आंसर थोड़े से मिला लिया जाए तो देखिए आंसर जो हमारा किताब में दिया है वो मीटर क्यूब में दिया है, और ध्यान दीजिए ये भी हमारा कुछ अप्रॉक्स ही आंसर है।
तो एक काम करते हैं, हम इस सेंटीमीटर क्यूब को मीटर क्यूब में कन्वर्ट कर लेते हैं। देखिए थोड़ा सा आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। देखिए स्टूडेंट, आपको पता है कि 1 metre is equal to 100 centimetre. Okay, अगर मान लीजिए आप दोनों तरफ का क्यूब ले लेते हैं तो आपको मिलेगा कि जो 1 मीटर क्यूब है वो एक्चुअली बराबर है 100 का क्यूब का सेंटीमीटर क्यूब के बराबर, यानी कि 100 अगेन टू हंड्रेड इंटू 100, तो आपके पास यहाँ पे सब मिला के 6 जीरो हो जाएंगे। यानी कि अगर 1 मीटर 100 सेंटीमीटर के बराबर होता है तो जो 1 मीटर क्यूब है वो आपका 1 के बाद 6 जीरो सेंटीमीटर क्यूब के बराबर होता है, जिसको हम 1 ten hundred thousand ten thousand lakh ten lakh कहेंगे। यानी कि 1 metre cube is actually equal to 10 lakh centimetre cube. तो जो 1 सेंटीमीटर क्यूब होगा वो किसके बराबर होगा? तो गाइज वो आपका होगा 1 अपान 10 लाख। ओके, 1 अपान 10 लाख मीटर क्यूब। तो यही मेजरिंग स्केल मैं यहाँ पे यूज़ करने वाला हूँ कि अगर मैं इस सेंटीमीटर क्यूब जो काफ़ी बड़ी वैल्यू है, ध्यान दीजिएगा हम इस बड़े यूनिट को तब लाने का प्रयास करते हैं जब हमारे पास नंबर काफ़ी बड़ा हो, ठीक है। तो अगर यहाँ पे बहुत बड़ी वैल्यू है तो उसको हम छोटा करने के लिए इसके यूनिट को बड़ा कर देते हैं। तो लिख देंगे कि ये जो है 1 1 3 1 4 2 8.57 डिवाइड बाई 10 लाख, यानी कि 6 जीरो। देखिए मैंने 6 जीरो से डिवाइड करवा दिया, तो अब ये सेंटीमीटर क्यूब नहीं, अभी हमारा मीटर क्यूब बन चुका है। तो देखिए 1 2 3 4 5 6, हम 6 जीरो हटाएंगे और डेसिमल को 6 प्लेस लेकर के लेफ्ट में जाएंगे, तो 1 2 3 4 5 6, यानी कुछ यहाँ पे डेसिमल मिलेगा। तो एक काम करते हैं, हम इसको मेंशन कर लेते हैं कि ये 1.13142857 जो काफ़ी बड़ा नंबर हो जाएगा, तो हम 131 या फिर केवल दो ही प्लेस लेते हैं जो कि 1.13 मीटर क्यूब के बराबर होगा। ओके, तो स्टूडेंट ये आपका था फाइनल आंसर। तो देखिए स्टूडेंट अब हम यहाँ पे देखते हैं लास्ट क्वेश्चन ऑफ एक्सरसाइज 13.2। और देखिए यहाँ पे ये क्वेश्चन कह रहा है कि a spherical glass vessel has a cylindrical neck 8 centimetre long and 2 centimetre in diameter. आप देख पा रहे होगे कि ये हमारे पास एक वेजल है। अगर इस वेजल के बारे में बात करें, देखिए वेजल जो हमारा है वो दो शेप को मिला के बना है। एक तो निचला पार्ट जो कि आपका एक स्फीयर है और एक उसका जो नेक बताया जा रहा है वो एक सिलेंडर है। और देखिए यहाँ पे अगर हम थोड़े यूनिट्स के बारे में बात करें, थोड़े डायमेंशंस के बारे में बात करें, तो जो सिलेंड्रिकल पार्ट जो उसका नेक बताया जा रहा है उसकी डायमीटर 2 सेंटीमीटर है और हाइट उसकी है 8 सेंटीमीटर। तो दोनों बात देखिए मैंने यहाँ पे लिख लिया है कि जो रेडियस होगा इस सिलेंडर का वो एक्चुअली 2 का हाफ यानी कि 1 सेंटीमीटर होगा, और इसकी जो हाइट है यानी कि जो हाइट ऑफ सिलेंडर होगा वो हो जाएगा 8 सेंटीमीटर। और अगर इसके साथ यहाँ पे बात करें कि इसका जो बॉटम पार्ट है जो स्फेरिकल है, तो देखिए इसका जो डायामीटर था वो हमें 8.5 सेंटीमीटर बता दिया गया है। तो मैंने उसी कड़ी में उसका भी रेडियस नोट कर लिया कि जो रेडियस ऑफ स्फीयर है वो हो जाएगा 8.5 सेंटीमीटर। अब आगे बताया जा रहा है कि by measuring the amount of water it holds a child finds its volume to be 345 centimetre cube. ध्यान दीजिएगा, जब हमने इस शेप का वॉल्यूम फाइंड किया तो बोल रहा है कि किसी ने निकाला तो उसको वॉल्यूम इसका 345 सेंटीमीटर क्यूब मिला। अब कह रहा है कि चेक करके बताइए कि क्या वो सही है, क्या वो सही है, यानी कि क्या इसका आंसर वाकई 345 आएगा। हमें यहाँ पे इस बात को वेरीफाई करना है और ये करने के लिए जो पाई की वैल्यू यूज़ करनी है वो हमें 3.14 यहाँ पे गिवन है। ओके, तो देखिए फिर से वही बात कहूँगा मैं, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है यहाँ पे। जब हमें पूरे वॉल्यूम को फाइंड करना है तो स्टूडेंट जो यहाँ पे रिक्वायर्ड वॉल्यूम का फार्मूला है वो एक्चुअली इन दोनों के वॉल्यूम का सम होगा, यानी कि volume of sphere plus volume of cylinder. और यहाँ पे स्फीयर के बारे में बात करें तो स्फीयर का फार्मूला होता है four by three pi r cube plus यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ हम सिलेंडर ले सकते हैं, तो सिलेंडर के वॉल्यूम का फार्मूला तो आपको पता ही है, पाई आर स्क्वायर एच। देखिए जो कि मैंने यहाँ पे आर को कैपिटल कर दिया क्योंकि ये सिलेंडर के वॉल्यूम है, सिलेंडर का रेडियस है और इसका रेडियस, दोनों के रेडियस अलग अलग हैं। तो स्मॉल आर इंडिकेट कर रहा है the radius of sphere, capital R indicate कर रहा है रेडियस ऑफ सिलेंडर। ओके, लाके चलिए वैल्यू हम वैल्यू हम पुट कर लेते हैं। तो बस देखिए पाई को 3.14 बोला है तो एक काम करते हैं, पाई को हम कॉमन कर लेते हैं और वैल्यू को पुट कर लेते हैं। फोर बाई थ्री ले लिया मैंने, आर का हम करेंगे क्यूब। वैसे ये आर है किसका, तो ये हमारा आर है इस स्फेरिकल पार्ट का, तो ये हमारे पास 8.5 डिवाइड बाई 2 है, तो हम यहाँ पे 8.5 बाई टू इंटू eight point five by two into eight point five by two यानी कि क्यूब कर दिया। ओके, आगे हम ये प्लस लगा देते हैं, पाई हमने कॉमन कर लिया है, आर का स्क्वायर करेंगे यानी कि हम यहाँ पे सिलेंडर के रेडियस के स्क्वायर करने वाले हैं, इसका रेडियस हमें 1 गिवन है, 1 का स्क्वायर 1 ही होगा, इंटू हाइट कर देंगे, हाइट हमारे पास यहाँ पे 8 के रूप में गिवन है। ओके, देखिए थोड़े से कैलकुलेशंस कर लेते हैं। देखिए स्टूडेंट ये आपका टू टू जा फोर होगा, फोर फोर से कैंसिल हो जाएगा, एट टू टेन थे थर्टीन, थ्री से डिविजिबल है नहीं ये वैल्यूज, और ये हमारा है टू, टू इससे काट नहीं पाएगा। तो एक काम करते हैं, थोड़े से मल्टीप्लाई की भी हम ध्यान देते हैं। देखिए 8.5 point five into eight point five into eight point five, यानी अगर हम बात करें कि what is cube of 8.5, तो स्टूडेंट ये आपका होता है 614.125। ये क्या है, तो ये आपका है क्यूब। जब हम तीनों 8.5 को मल्टीप्लाई करेंगे तो 614.125 हो जाएगा। एक्चुअली भी यहाँ पे 3 डिवाइड भी करेगा, उसको लिखते हैं। आते हैं हम यहाँ पे, इसके देखिए डिनोमिनेटर में भी 2 है तो इसको भी नोट कर लेते हैं। आते हैं यहाँ पे 1 का स्क्वायर 1 होगा, 1 एट जा आपका ये 8 हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे 614 पॉइंट जो 125 वैल्यू हमारे पास आई है, अब इसको डिवाइड हमें करना है 6 से, तो हम इस वैल्यू को डिवाइड कर लेते हैं 6 से, तो हमें आंसर मिलने वाला है कुछ one hundred two point three five four one. काफ़ी बड़ा वैल्यू है क्योंकि यह कम्प्लीटली डिविजिबल नहीं है। आगे है प्लस का 8, वो लिख लेते हैं। देखिए अब करना क्या है, इन दोनों को ऐड करके आपको इससे मल्टीप्लाई करवा लेना है। तो जब हम इन दोनों को ऐड करेंगे तो 102 है और ये 8 है, आपका ये 110 हो जाएगा।
और जैसे ही हम यहाँ पे जो कि 110.35 आया हुआ है इसको मल्टीप्लाई कर देंगे पाई की वैल्यू जो हमें क्वेश्चन में बोली गई है कि हमें 3.14 लेना है, तो ये मल्टीप्लाई करने के बाद 346.5120 समथिंग आ रहा है। तो स्टूडेंट देखिए यहाँ पे हम कह सकते हैं कि जो लड़के ने वॉल्यूम निकाला है वो तो 345 सेंटीमीटर क्यूब आया हुआ था, और जब हमने उसे वेरीफाई करने के लिए इसको रिकैलकुलेट कर ला किया तो एक्चुअली वॉल्यूम 345 ना आकर के 346.51 सेंटीमीटर क्यूब आई है। इसका मतलब ये हुआ कि जो वॉल्यूम पहले से फाउंडेड था, जो फाउंड वॉल्यूम था बाय द गर्ल, वो वॉल्यूम 1.51 सेंटीमीटर कम किया गया था, यानी कि that girls found volume is incorrect, volume is incorrect, the correct volume is, the correct volume is 346.51, not 345 centimeter cube. Okay, तो बस इतना ही आपको यहाँ पे करके समझाना था। तो स्टूडेंट्स आई होप आपको ये वीडियो बिल्कुल पसंद आया होगा। स्टूडेंट यहाँ पे हमने 13.2 एक्सरसाइज पूरा कंप्लीट कवर किया है, तो आप निश्चित रूप से इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स में शेयर करिए, ध्यान से समझिएगा, नोट्स बनाइए और Educational Vijay चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.